Okay, so hello everyone, how are you all guys? I hope that you're doing super duper amazing. So बच्चा बाड़ी बताइए हम लोग लाइव आ चुके हैं या नहीं? Okay, so hello everyone, how are you? Yes, so we are live over here. Absolutely audio video बिल्कुल सही चल रहा है। So are you excited everyone? ये जर्नी जो होने वाली है, हम पाँच दिन में पूरा की पूरा पाँच चैप्टर्स खत्म करने वाले हैं और आप लोगों को डेट्स के साथ ये सारी चीजें याद रखनी है। एक, दो, तीन, चार एंड पांच। समय होगा आपका छह बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक, ठीक है। आज का दिन शायद थोड़ा सा जल्दी हो जाए क्योंकि चैप्टर नंबर वन बहुत ही छोटा है, लेकिन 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 बच्चा पाड़ी हम लोग रोजाना मिलने वाले हैं छह बजे से आठ बजे तक। मुझे ऐसा लग रहा है ना आज मैं आप लोगों का चैप्टर नंबर फाइव भी थोड़ा सा शुरू कर सकता हूं, इफ इफ पॉसिबल, ठीक है, देख लेंगे क्योंकि चैप्टर नंबर फाइव कंपैरेटिवली थोड़ा सा बड़ा है इसलिए। सो, शुरू करें एवरीवन। ये पांच दिन आपको बहुत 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 यूजफुल होने वाले हैं। आप लोगों को बिल्कुल यहां पर डटे रहना है और कंसिस्टेंट रहना है। सिर्फ और सिर्फ कितने आवर्स में आपका पूरा कंप्लीट होने वाला है? Only and only ten hours. खूब जमेगा रंग जब मिल बैठेंगे आप में और हमारा ये icai का मॉड्यूल, icai का मॉड्यूल से हम लोग करने वाले हैं कंप्लीटली। यहां पर डिटेल्ड रिवीजन होगा, बहुत मजा आने वाला है। सो बजाबाड़ी जल्दी से लाइक कर दीजिए सेशन को, अटेंडेंस लगा दीजिए so that we can get started. कोई भी कंजूसी मत करना क्योंकि मैं कोई कंजूसी नहीं करने वाला हूं पढ़ाने में, तो प्लीज कृपया आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग भी कंजूसी मत करिएगा, ठीक है। तो let's get started, let's get rolling, fast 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 शुरुआत करते हैं। यहां पर आप लोग देख सकते हो इसमें जो भी मैं यहां पर आपको मार्किंग करवा कर दूंगा, फाइव स्टार हो या थ्री स्टार हो या वेरी इंपॉर्टेंट हो, whatever it is, we are going to do that marking. We are just going to do the exam oriented revision only, that's it, ठीक है। ओके, सो चलिए शुरुआत करते हैं भाई और बहनों, बहुत मजा आने वाला है। एंड, uh, आप लोग आपके बुक्स लेकर बैठ सकते हो। Let the magic begin, let the magic begin. फटाफट से अपने जो भी ग्रुप्स रहेंगे वहां पर भेज देना, अपने दोस्तों को बोल देना and we will get started now. So बच्चा पार्टी फटाफट से यहाँ पर देखिएगा, पहला सवाल हम लोग जो करने वाले हैं वो होने वाला है हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ strategic management. दूसरा सवाल हम लोग करने वाले हैं लिमिटेशंस ऑफ strategic management. तीसरा सवाल जो हम लोग करने वाले हैं वो है स्ट्रेटजी प्रोएक्टिव होनी चाहिए या रिएक्टिव होनी चाहिए। फोर्थ सवाल जो हम लोग करने वाले हैं वो होने वाला है हमारा लेवल्स ऑफ strategic management, ये एक सवाल हम लोग करने वाले हैं।
और हमारा फिफ्थ सवाल होने वाला है जो कि इस सिलेबस में न्यूली एडेड हुआ है, रिलेशनशिप वाला, ठीक है। सो वो भी हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। So let the magic begin. पहला सवाल हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के सामने, हम लोग जा रहे हैं डायरेक्टली डायरेक्टली यह हमारा पहला चैप्टर है, इसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो हमें पता है कि कहां से ज्यादा क्वेश्चंस आरटीपी, एमटीपी, पीवाईक्यू में कहां कहां से आया है। सो डायरेक्टली हम लोग ना जंप करेंगे उन क्वेश्चंस पर, ठीक है। Got it? ओके, यहां पर एक एक चीज याद रखना, एमसीक्यू के लिए आ सकती है आपको कि चार्ल्स डार्विन ने क्या बोला था। चार्ल्स डार्विन ने कहा था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के बारे में। किसके बारे में कहा था उन्होंने? सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के बारे में कहा था कि हम लोगों को चेंज होते रहना होता है, ठीक है, हम लोग को चेंज करते रहना है बिकॉज एनवायरमेंट बहुत ही डायनामिक होता है। तो ये हमारे चार्ल्स भैया ने कहा था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के बारे में, ठीक है जी। Got it everyone? Got it everyone? चलो जी, ऑसम। देन यहां पर देखिएगा बच्चा पार्टी, पहला हमारा क्वेश्चन है आज का, क्वेश्चन नंबर वन है आज का हमारा, वो क्या है? Major benefits, major benefits of strategic management. एकदम अच्छे से पूरा की पूरा सारी चीजें दिमाग में फिट कर देंगे। Major benefits, major benefits, major benefits of strategic management. क्या है major benefits of strategic management? Strategic management gives the direction. Strategic management gives the direction. तो Strategic Management के कारण हम लोगों को डायरेक्शन मिलता है। किसको? कंपनी को, फर्म को, ऑर्गेनाइजेशन को एक डायरेक्शन मिलता है कि हमें कहां पर जाना है। मतलब ये अपने को हेल्प करता है। किस चीज के लिए हेल्प करता है? गोल्स एंड मिशंस बनाने के लिए हेल्प करता है। Goals and missions, objectives and goals, ठीक है। तो हम लोग एक रियलिस्टिक ऑब्जेक्टिव्स बना सकते हैं। तो भाइयों और बहनों, Strategic Management के कारण हमको क्या मिलती है? हमको मिलती है दिशा। दिशा माने डायरेक्शन। तो पहला पॉइंट है कि Strategic Management के कारण हमको मिलेगी दिशा, हमको मिलेगी दिशा। Strategic Management हम लोग जब करते हैं तो वो प्रोएक्टिव होता है। तो हम लोग यहां पर प्रोएक्टिवली समझ सकते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, so that we are ready, ठीक है। सो प्रोएक्टिव रहना जरूरी है in spite of being reactive, क्योंकि ये हमको हेल्प करेगा, हमको हेल्प करेगा कि क्या-क्या टर्ब्यूलेंस आ सकते हैं, क्या-क्या अनसर्टेनिटीज आ सकती है, सो दैट हम लोग सावधान रहेंगे पहले ही। सो सेकेंड पॉइंट हमारा क्या आता है? Proactive in spite of being reactive, proactive instead of reactive. तो हमारा ये हो गया सेकेंड पॉइंट। पहला पॉइंट है हमको मिलेगी दिशा, दूसरा पॉइंट है प्रोएक्टिव इंस्टेड ऑफ रिएक्टिव, तीसरा पॉइंट हमारा है यहां पर, तीसरा पॉइंट क्या है जी?
It provides the better guidance, it provides the better guidance. तो strategic management फ्रेमवर्क जो होता है ये हमको यहाँ पर गाइडेंस, बेटर गाइडेंस देता है, सो दैट हम लोग अच्छे डिसीजंस ले पाए, सो दैट हम लोग अच्छे डिसीजंस ले पाए। सो तीसरा पॉइंट हमारा क्या है? Better guidance, better guidance, better guidance. Strategic management के कारण, ठीक है, strategic management के कारण हम लोगों को act, it act as a path finder, हम लोग को फ्यूचर के बिजनेस अपॉर्चुनिटीज क्या है वो पता चल जाएंगे। तो strategic management हम लोग को एक पाथ बताता है, एक पाथ फाइंडर की तरह हमें हेल्प करता है कि जो भी अवेलेबल, जो भी अवेलेबल अपॉर्चुनिटीज है मार्केट में वो हमको पता चल जाएगी, ठीक है जी। फिर क्या है यहाँ पर, it act as a corporate defence mechanism, so that हम लोग जो मिस्टेक करने वाले हैं फ्यूचर में वो नहीं करेंगे। मतलब क्या है, avoid the costly mistake, avoid the costly mistake. It act as a corporate defense management so that to avoid the costly mistake. Act as a, uh, corporate defense mechanism to avoid the costly mistake, to avoid the costly mistake, to avoid the costly mistake. फिर क्या है जी, to enhance the longevity of the business. मतलब हम लोग लॉन्ग रन में बिजनेस कर पाएंगे, हम लोग लॉन्ग रन में सर्वाइव कर पाएंगे, हम लोग लॉन्ग रन में बिजनेस कर पाएंगे। To enhance the longevity of the business, longevity of the business, ठीक है, got it. And the last one is we would be able to develop certain core competencies. We would be able to develop certain core competencies क्योंकि उसका हम लोग को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगा, उसका हम लोग को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगा। सो भाई और बहनों, यहाँ पर देखिए longevity of the business, core competencies, मैं आपको सारे पॉइंट्स बता रहा हूं यहाँ पर, ध्यान दीजिए, पूरा की पूरा क्लास में ही खत्म करना है, हमारा एक ही मुद्दा है, एक ही मुद्दा है, ठीक है, क्लास में पूरा खत्म कर दो, खत्म, ठीक है, पांच दिन, पांच चैप्टर्स खत्म, दो घंटे। सो strategic management के कारण हमको मिलेगी दिशा। We have to be proactive in spite of being reactive, so that हम लोग को टर्बुलेंसेस, अनसर्टेनिटीज को बेटर मैनेज कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पर क्या है, we would be having the better guidance, we would be having the better guidance. It act as a pathfinder, it act as a pathfinder so that हम लोग को बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज फ्यूचर में मिल जाएगी। फिफ्थ पॉइंट है, it act as a corporate defense mechanism, avoid the costly mistakes. It act as a corporate defense me- mechanism, avoid the costly mistake, uh, to enhance the longevity of the business so that we can survive in the long run, and to develop certain core competencies and gain the competitive advantage, gain the competitive advantage, and gain the competitive advantage. ठीक है, गुड इवनिंग सारे बच्चे, गुड इवनिंग सारे ना। तो अभी हमारा पहला सवाल हो चुका है, हम दोबारा यहाँ पर, दोबारा यहाँ पर क्या करेंगे, इसको रिवाइज करेंगे। फटाफट से बताओ मुझे क्या था पहला पॉइंट हमारा, हमारा पहला पॉइंट क्या था?
हमको मिलेगी दिशा। दिशा मतलब गोल्स एंड मिशंस हमको पता चलेंगे। फिर हमारा क्या था? लॉन्जिविटी ऑफ द बिजनेस। फिर क्या था हमारा? Proactive in spite of being reactive. फिर क्या है? मेजर डिसीजंस ले पाएंगे बेटर गाइडेंस के कारण। फिर क्या है? हम लोगों को यहाँ पर it act as a corporate defence mechanism, corporate defence mechanism to avoid the costly mistakes, to avoid the to avoid the costly mistakes. और क्या था यहाँ पर? Better guidance, act as a pathfinder, pathfinder. And last one was to develop certain core competencies, to develop certain core competencies. Are you getting this everyone? हो गया ये अच्छे से? एक लास्ट बार करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, एक लास्ट बार करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। तो बच्चावाड़ी यहाँ पर देखिए major benefits of strategic management, आपको इस पर केस स्टडी का सवाल भी आ सकता है, ठीक है। क्या सवाल आएगा आपको कि अंकित मिश्रा जी की एक कंपनी है, अंकित मिश्रा जी की एक कंपनी है और वो अपने ऑर्गेनाइजेशन में Strategic Management को बहुत अच्छे से फॉलो करता है। तो हमें बताना है अंकित जी को कि अगर वो अ, अच्छे से Strategic Management को फॉलो करता है तो बेनिफिट्स क्या-क्या होंगे उसके बारे में तुम उनको बताओ। तो आपको बताना है, आपको बताना है कि जरूरी है, या क्योंकि उनको दिशा मिलेगी, दिशा मिलने के बाद वो प्रोएक्टिव रहना जरूरी है in spite of being reactive, so that उनको टर्बुलेंसेस पहले से ही पता होंगे, अनसर्टेनिटीज पहले से ही पता होगी। हाँ, ये जरूरी क्यों है? क्योंकि ये हमको बेटर गाइड करते हैं। ये जरूरी इसलिए भी कि हमको ये फ्यूचर का एक पाथ बताते हैं, it acts as a path finder, हमको बेटर अपॉर्चुनिटीज पता चलेगी फ्यूचर में क्या आने वाली है, और हमारी जो कॉस्टली मिस्टेक्स होने वाली है वो कॉस्टली मिस्टेक्स नहीं होगी अभी, और हमारा बिजनेस जो है वो सिर्फ सर्वाइव नहीं करेगा, लॉन्ग रन तक सर्वाइव करेगा, लॉन्ग रन तक हम लोग अच्छे से बिजनेस कर पाएंगे। और हमारे अंकित मिश्रा जी को एक यहाँ पर कोर कॉम्पिटेंसी का एडवांटेज मिलेगा और इसके कारण वो कंपटीशन से आगे रह पाएंगे। ठीक है जी, गॉट इट एवरीवन, आई बात समझ, ग्रेट, अमेजिंग, वंडरफुल, वंडरफुल। तो हमारा हुआ आज का क्वेश्चन नंबर वन समाप्त। दूसरे क्वेश्चन की तरफ जाते हैं और दूसरा क्वेश्चन आज का है हमारा लिमिटेशंस ऑफ Strategic Management. क्या है बेटा? दूसरा जो हमारा सवाल है वो है limitations of strategic management. Limitations of strategic management, limitations of strategic management बेटा आपको आ सकता है चार मार्क्स के लिए। ऊपर वाला जो सवाल था आपको आ सकता है यहां पर पांच मार्क्स के लिए, यहां आ सकता है बेटा आपको पांच मार्क्स के लिए सवाल, चार पांच व्हाट एवर इट इज. ठीक है, तो लिमिटेशंस में क्या क्या लिखोगे? लिमिटेशंस ऑफ Strategic Management. देखो भैया, कितनी भी प्लानिंग कर लो, कितना भी कुछ भी कर लो, हम लोग यहाँ पर एकदम अच्छे से कोई भी चीज कर नहीं पाएंगे। So we can not counter all the hindrances, we can not, strategic management can not counter all the hindrances and always to achieve the success. There are limitations which are attached to the strategic management as well. There are limitations also, there are limitations too which are attached to strategic management. क्या है पहला?
कि एनवायरनमेंट बहुत कॉम्प्लेक्स है और बहुत टर्बुलेंट है। Environment is highly complex and highly turbulent. Environment is highly complex, highly turbulent. इसका मतलब क्या होता है कि हम लोग जब भी बिजनेस कर रहे हैं कि एनवायरनमेंट पे बहुत ज्यादा चेंजेस वगैरह होते रहते हैं, तो इस चेंजेस में हम लोगों को समझना है कि हमें इस चेंजेस को अडॉप्ट करना होगा, रिस्पॉन्सिव होना होगा। सो, पहला पॉइंट क्या है, हम लोगों ने अच्छी प्लानिंग करी भी होगी लेकिन सरकार चेंज हो गई, हम लोगों ने अच्छी प्लानिंग करी होगी, मे बी गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंज हो गई, हम लोगों ने अच्छी प्लानिंग करी होगी, मे बी कॉम्पिटिशन नया आ गया, हम लोगों ने नई प्लानिंग करी होगी, शायद टेक्नोलॉजी नहीं आ गई। सो एनीथिंग कैन हैपन और हमारे पूरे के पूरे प्लान पर पानी फेर सकता है, राइट। सो हम लोगों को यहाँ पर क्या रहना है, हम लोगों को यहाँ पर सावधान रहना है बिकॉज एनवायरमेंट बहुत बदलते रहता है। क्योंकि आपको तो पता ही है कि नोकिया जैसा एक बड़ा प्लेयर भी मार्केट से बाहर हो चुका था, क्योंकि उसने बदलते एनवायरनमेंट के साथ, बदलते लोगों की ख्वाहिशों के साथ यहाँ पर क्या किया, उसने अपने आप को बदला नहीं। लोगों को एंड्रॉइड में मजा आ रहा था लेकिन ये भैया चेंज नहीं किए और क्या हो गया, खत्म हो गए। तो बदलते एनवायरनमेंट को देखना है और आपको भी उसके अनुसार बदलना होगा। So first point is it is highly complex and it is very very turbulent. It is highly complex and it is highly turbulent. ठीक है। सेकेंड पॉइंट इज बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है यार। मतलब strategic management बनाने के लिए, पूरा प्लान करने के लिए, एनालाइज करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए कितनी सारी गलतियां हो सकती है। बार बार देखो एनवायरनमेंट को, यार ये बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। सो strategic management का दूसरा यहाँ पर लिमिटेशन क्या है, बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। पहला क्या है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एनवायरनमेंट काफी कॉम्प्लेक्स है, एनवायरनमेंट काफी टर्बुलेंट है। दूसरा पॉइंट, strategic management बनाने के लिए बहुत समय लगता है, it is a time consuming process. तीसरा पॉइंट क्या है, इट इज कॉस्टली प्रोसेस। आपको क्या लगता है कोई भी एरा गेरा इंसान आएगा और प्लानिंग करके चले जाएगा? द आंसर इज नो। आप लोगों को हाईली क्वालिफाइड लोगों की जरूरत होती है, आप लोगों को बहुत ज्यादा होशियार लोगों की जरूरत पड़ेगी जो कि ना ही इंटरनल एनवायरनमेंट को बल्कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को भी समझ सकता है। सो, आप लोगों को एनालिसिस करना होगा internal as well as external environment का। आपको एक्सपर्ट्स की जरूरत होगी और वो एक्सपर्ट जो है वो एक दो हजार रुपया में नहीं मानेंगे, उनको लाखों लाखों रुपए देना होगा, उनको लाखों लाखों रुपए देना होगा, करोड़ों रुपए देने होंगे। तो इसलिए it's a very costly process because it requires experts, it requires experts and these experts are very very costly. बराबर छे, बराबर छे। Okay, and the last point is, in the competitive scenario where all the organizations are trying to move strategically, it is difficult to clearly estimate. Difficult to clearly estimate the competitive responses to the firm's strategy. बहुत डिफिकल्ट होता है हम लोग यहाँ पर एस्टिमेट कर पाएंगे कि उनकी स्ट्रेटजी क्या होगी, मार्केट में क्या चलेगा, मार्केट में क्या नहीं चलेगा। गॉट इट एवरीवन? आई बात समझ?
आई बात समझ? So are you getting this? चलिए चार पॉइंट मेरे साथ सारे बच्चे एक साथ रिपीट करेंगे। ये आपको चार मार्क्स का सवाल आ सकता है, आपको चार पॉइंट लिखने हैं। अब बहुत सारे बच्चों का सवाल आता है, सर हमको ये इतना पूरा लिखने का है क्या? आंसर इज नो। अपने को हाईली कॉम्प्लेक्स और टर्बुलेंट को थोड़ा समझाना है कि हमने जो प्लान किया है वो पूरा की पूरा चौपाट हो सकता है। मतलब क्या है कि जो हमने एस्टिमेट किया था वो it may awfully go wrong and jeopardize all the strategic plans. कैसे चेंज होगा कि सप्लायर ने यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर दी, कस्टमर के रिक्वायरमेंट चेंज हो गई, गवर्नमेंट के फैक्टर्स, गवर्नमेंट के uh, कुछ पॉलिसी चेंज हो गई। बस इतना एक्सप्लेन करो ओन वर्ड्स में। इट्स नॉट नेसेसरी कि इतना पूरा लिखने का है। You should you should write this point. क्या environment is highly complex and turbulent, ये वैसा कि वैसा लगेगा। उसके अंदर का तुम थोड़ा बहुत तुम्हारे लैंग्वेज में लिख सकते हो। यहां पर आपको क्या है, strategic management is time consuming process, आपको इतना लिखने का है, उसके अंदर तुम बताओ उनको, ठीक है, उसके अंदर तुम तुम्हारे ओन वर्ड्स में बताओ, कोई दिक्कत नहीं है। तुम्हें यह लिखना होगा strategic management is costly process. अब कॉस्टली प्रोसेस क्यों है? क्योंकि एक्सपर्ट्स लगते हैं, एक्सपर्ट लगते हैं, कौन से एक्सपर्ट? जो इंटरनल एक्सटर्नल दोनों एनवायरनमेंट को एनालाइज कर सकता है, ठीक है। फिर तुम ओन वर्ड्स में लिखो और तुम्हें ये लिखना होगा it is difficult to clearly estimate. So बच्चा पार्टी समझने की कोशिश करना, कीवर्ड्स आना जरूरी है, बाकी तुम अंदर अपने हिसाब से लिखो। यहां पर देखो कैसे बुलेट्स दिए गए हैं, यहां पर तुम लिख सकते हो वन, यहां पर लिख सकते हो एक लाइन छोड़कर टू, यहां पर लिख सकते हो एक लाइन छोड़कर थ्री, और यहां पर एक लाइन छोड़कर फोर। तो इसका मतलब क्या है, आपको यहां पर एक मेन पॉइंट लिखने का, उसके अंदर डिस्क्रिप्शन, एक मेन पॉइंट उसके अंदर डिस्क्रिप्शन, एक मेन पॉइंट उसके अंदर डिस्क्रिप्शन, पॉइंट्स के बाद में एक एक लाइन छोड़ो। जर तुमने फीस भरी है, ठीक है, तुम्हें पूरा अधिकार है सप्लीमेंट मांगने का। देखो यहाँ पर इन्होंने भी तो कैसा लाइन छोड़ा है, थोड़ा सा ऐसे गैप छोड़ा है ना। आप लोग भी आपका प्रेजेंटेबल जितना ज्यादा रखोगे उतना ज्यादा आपको अच्छा मार्क्स आएगा। The things that you are making easy to the checker, ठीक है, उसके लिए कितना आसान करोगे आपके लिए उतना आसान होगा। वो फटाफट चेक करेगा, फटाफट मार्क्स देगा। आपने एकदम ऐसे खराब लिखा, उसको परेशानी होगी, वो कम मार्क्स देगा। गॉट इट एवरीवन? चलो दूसरा सवाल अपना खत्म થઈ ગયું, ठीक है। आपने अभी तक दो सवाल हुए, क्या क्या हुए अपना? बेनिफिट्स आपने कर लिया, ठीक है, फिर अपन ने क्या कर लिया, लिमिटेशंस कर लिया, ठीक है, लिमिटेशंस। अभी लिमिटेशंस का एक तो डायरेक्टली आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल आएगा या फिर आपको एक केस स्टडी आएगा। क्या केस स्टडी आएगा मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान देना, ठीक है। अब आपको केस स्टडी आएगा कि हर्षित की एक कंपनी थी, ठीक है, हर्षित की कंपनी थी, हर्षित एंड हर्षित कंपनी, ठीक है, and he has followed the strategic management and he believes that कि he can counter all the hindrances. Do you agree with the Harshit statement or not? He can counter all the hindrances because he is following the strategic management approach. So what do you, is he right? Is he wrong? And if wrong, please explain. If he is wrong, please explain. ठीक है?
Great, amazing Ayush Khare, thank you so much बेटा। तो आपको बताना है he is wrong, Harshit is wrong. Harshit बोल रहा है कि हम लोग सारे के सारे हिंडरेंसेस को एकदम एकदम निकाल देंगे अगर हमने strategic management फॉलो किया तो। रॉन्ग हर्षित बेटा, ऐसा नहीं कर सकते हो। You can not counter all, you can not counter all the hindrances. यहां पर आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है और आपको लिमिटेशंस बताना है, ठीक है। सो दूसरा भी अपना खत्म हो गया, दूसरा भी खत्म हो गया। मैं आपको लेकर चलता हूं हमारे तीसरे सवाल की तरफ, हमारे तीसरे सवाल की तरफ लेकर चलता हूं जी। ध्यान देना एकदम अच्छे से। हाँ ये रहा, partly planned and partly reactive. Strategy जो होती है, स्ट्रैटेजी जो होती है ये पार्टली क्या होती है? Partly proactive, partly reactive, partly proactive, partly reactive. इस पर आपको केस स्टडी भी आ सकता है, डायरेक्ट सवाल भी आ सकता है, ठीक है। कैसे सवाल आएगा कि यहां पर दो कंपनियां थी, ठीक है, एक कंपनी थी रितु की, एक कंपनी थी श्रद्धा की, एक कंपनी थी रितु की, एक कंपनी थी श्रद्धा की। श्रद्धा ऑलवेज बिलीव दैट कि कुछ तो नया करे, कुछ तो इनोवेटिव करे, और जो भी वो कुछ नया करती थी हमेशा अपनी आर एन डी टेक्निक्स लगाती थी और पहले ही सबसे पहले होती थी वो कुछ तो कुछ नया करने के लिए, जिसमें काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स भी होती थी, लेकिन वो फर्स्ट मूवर एडवांटेज भी उसको कई बार मिलता था, उसका काफी अच्छा प्रॉफिट होता था। लेकिन जो हमारी दूसरी स्टूडेंट थी रितु, ठीक है, वो क्या करती थी, वो हमेशा क्या करती थी, पहले अगर सब लोग लेकर आ गए तो उसको फॉलो करती थी, बिकॉज उसको है ना ऐसा था ना कि भाई सबने अभी एक्सपेरिमेंट कर लिया है, ठीक है, हाँ, पर अपने को पता है ये मार्केट में प्रोडक्ट चलेगा, तो सबको फॉलो करती थी, ठीक है। तो आपको बताना होगा कि यहाँ पर श्रद्धा ने कौन सी स्ट्रेटजी को फॉलो किया है और आपको बताना होगा कि यहाँ पर रितु ने कौन सा किया है फॉलो। तो रितु ने क्या किया, जो सबने कर लिया है अब मैं करती हूँ फॉलो रिएक्टिव स्ट्रेटजी। श्रद्धा ने जो किया था वो क्या था, proactive strategy, proactive strategy. So बस इस तरीके से आपको आ सकता है। या फिर आपको सवाल आएगा कि स्ट्रेटेजी सिर्फ प्रोएक्टिव ही रहनी चाहिए क्या, इज दिस राइट और wrong, please explain. Then you have to say that कि no, strategy should be partly proactive, लेकिन हमारे एनवायरनमेंट में हमेशा चेंजेस आते रहते हैं और जब एनवायरनमेंट पे चेंजेस आते रहते हैं तो हम लोग रिजिड नहीं हो सकते हैं, हमको उस चेंजेस को समझना होगा, एनालाइज करना होगा और अकॉर्डिंगली प्लान को चेंज करना होगा। So by the way that means that we are reacting to the situation out there. So इसका मतलब क्या है कि strategy should be partly proactive and strategy should be partly reactive, strategy should be partly proactive, strategy should be partly reactive, ठीक है, गॉट इट, समझे आप लोग, everyone, are you getting it? Okay.
Got it, got it, got it everyone. Okay, great. So just check it out over here. As it is evident, as evident from this figure, the company's current strategy flows from both initiated actions. So यहाँ पर देख सकते हो, not every strategy is the move of a result of the proactive planning and deliberate management design. This happens that cannot be fully anticipated or planned. हम लोग कोई भी चीज को फुल्ली एंटिसिपेट नहीं कर सकते या फिर प्लान नहीं कर सकते। And when the market and the competitive conditions take an unexpected turn, take an unexpected turn or some aspect of the company hits a stone wall, some kind of strategic reaction, some kind of strategic reaction or adjustment is required, or adjustment is required. And hence the strategy is, hence partially a company strategy is always developed as a reasoned response. क्या है? As a reasoned response for unforeseen developments. मतलब बिजनेस एनवायरनमेंट में अगर कोई चेंजेस होते हैं तो हम लोगों को भी कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है। So crafting a strategy thus involves stitching together proactive, that is known as intended strategy, based on the prior successful experience and adapting the pieces of the successful reactions. मतलब हमको यहाँ पर रिएक्टिव और एडेप्टिव भी करना पड़ेगा। आपको ये एमसीक्यू के लिए भी आ सकता है कि रिएक्टिव स्ट्रेटजी को हम लोग एडेप्टिव स्ट्रेटजी बोल सकते हैं और प्रोएक्टिव स्ट्रेटजी को हम लोग इंटेंडेड स्ट्रेटजी कह सकते हैं। सो रिएक्टिव को एडेप्टिव कह सकते हैं और प्रोएक्टिव को इंटेंडेड कह सकते हैं। रिएक्टिव को एडेप्टिव कह सकते हैं, प्रोएक्टिव को इंटेंडेड कह सकते हैं, ठीक है। गॉट इट एवरीवन? आई बात समझ, आई बात समझ, आई बात समझ, ठीक है। सो यहां पर देखिए अनफोर्सेन चेंजेस जो होते हैं, अनफोर्सेन डेवलपमेंट्स जो होते हैं बिजनेस एनवायरनमेंट में, अकॉर्डिंगली हम लोग उसको अडेप्ट करते हैं, अकॉर्डिंगली हम लोग उसको चेंज करते हैं, उसको रिस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है। सो यहां पर हम लोगों ने ये भी देख लिया, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने ये भी देख लिया। सो हमारे अभी तक कितने क्वेश्चंस हुए? पहला सवाल हमारा हुआ बेनिफिट्स का, ठीक है, क्या है? बेनिफिट्स ऑफ एसएम हम लोगों ने कर लिया है। दूसरा सवाल हम लोगों ने किया है लिमिटेशंस का, लिमिटेशंस ऑफ एसएम भी हम लोगों ने कर लिया है। तीसरा सवाल हम लोगों ने किया है प्रोएक्टिव Proactive strategy, proactive strategy and reactive strategy, बराबर। अभी अपन फोर्थ क्वेश्चन करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन क्या है? फोर्थ क्वेश्चन है levels of strategic management, levels of strategic management, ठीक है जी। चलिए सो अभी जाते हैं अपन लेवल्स पर। ध्यान दीजिए बच्चा बाड़ी, अच्छे से करेंगे इसको। Levels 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 levels, ये रहा। Generally there are three main levels of management, three main levels, corporate, business level, functional level, ठीक है। बोलिए मेरे साथ, कौन से कौन से तीन लेवल्स हैं? कॉर्पोरेट लेवल, बोलो, बिजनेस लेवल, फंक्शनल लेवल, ठीक है। तो कॉर्पोरेट लेवल में कौन कौन लोग आते हैं, आपको एमसीक्यू के लिए वो पूछा जा सकता है। सो कॉर्पोरेट लेवल में सीईओज होते हैं, कॉर्पोरेट लेवल में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बीओडीज होते हैं, कॉर्पोरेट में सीनियर एग्जीक्यूटिव्स होते हैं। तो आप लोगों को एमसीक्यू के लिए भी पूछा जा सकता है कि कॉर्पोरेट लेवल में कौन-कौन लोग होते हैं। तो कॉर्पोरेट लेवल में सारे के सारे बड़े लोग, बड्डी बड्डी बातें, बड़े लोग बड्डी बातें, बड़े लोग बड्डी बातें। तो इनका काम क्या होता है कॉर्पोरेट लेवल का? कॉर्पोरेट लेवल का काम होता है मर्जर्स एंड एक्विजिशंस करना, किसी कंपनी को एक्वायर कर लेने का, किसी कंपनी को बंद कर देने का, पूरा की पूरा धंधा बंद करने का किसी कंपनी का, डाइवेस्टमेंट कहते हैं उसको, ठीक है। अगर हम लोगों को मिशन बनाना है, विजन बनाना है, या फिर हम लोगों को स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग करनी है, तो वो सब कुछ कहां पर आएगा? कॉर्पोरेट लेवल में आएगा। तो मैं आपको दोबारा रिपीट कर रहा हूं, वड्डे लोग वड्डी बातें, सीईओज हो गया, सीएफओ हो गया, एमडी हो गया, चेयरमैन हो गया, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, ये सारे लोग क्या करते हैं, कॉर्पोरेट लेवल में आएंगे। एमसीक्यू के लिए आपको आ सकता है, ठीक है। आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि कॉर्पोरेट लेवल को डिफाइन करो, तो कॉर्पोरेट लेवल में ये जो लोग होते हैं ये सब लोग स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग करते हैं, मर्जर्स एंड एक्विजिशंस के बारे में देखेंगे, कोई धंधे को बंद करना है तो उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। समझ में आया कि कॉर्पोरेट लेवल का काम क्या होता है, विजन बनाने का, मिशन बनाने का, ये सारे काम किसके, कॉर्पोरेट के। उसके अंदर अभी कौन आएगा, उसके अंदर अभी आएगा बिजनेस लेवल, मतलब उसके नीचे, फिर सबसे ऊपर कॉर्पोरेट, उसके नीचे बिजनेस लेवल। बिजनेस लेवल में कौन लोग आते हैं, बिजनेस लेवल में वन पर्टिकुलर बिजनेस का हेड जो कि उस बिजनेस की पूरी प्लानिंग कर रहा है। मतलब फॉर एग्जांपल रीलू एकदम ऊपर आ गया, कौन, मुकेश भाई, मुकेश भाई कॉर्पोरेट लेवल। अब मुकेश भाई ने अपने एक business, one of the business, कौन सा? जियो का। तो जियो का जो बिजनेस है उसका हेड किसी को बनाया, तो अब वो कौन हो गया? बिजनेस लेवल मैनेजर। अब वो बिजनेस लेवल मैनेजर किसके बारे में सोचेगा? जियो को कैसे ऊपर लेकर जाने का है, जियो के लिए क्या प्लानिंग करनी है, तो वो कौन हो गया? Business level manager. अब उसके नीचे आते हैं फंक्शनल लेवल मैनेजर्स। कौन? Functional level. फंक्शनल लेवल मतलब कौन? कि जहां पर हम लोगों ने एचआर का हेड बना दिया, प्रोडक्शन का हेड बना दिया, ऑपरेशन का हेड बना दिया, मार्केटिंग का हेड बना दिया, आर एन डी का हेड बना दिया। तो ये जो हेड्स है सारे, ये क्या है? Specific business function, specific business function. उनका काम क्या है? उनका काम है बस एचआर से रिलेटेड है, उनका काम ऑपरेशन से रिलेटेड है, उनका काम आर एन डी से रिलेटेड है। मतलब ये क्या हो गया? फंक्शनल हेड्स हो गई है। कौन? फंक्शनल हेड्स। तो यहां पर हो गया बेटा फंक्शनल हेड, यहां पर हो गए कॉर्पोरेट, और ये हो गया बिजनेस लेवल। तो यहां पर अल्टीमेटली काम क्या होता है? फंक्शनल लेवल का काम होता है कि बिजनेस वालों ने जो बोला है उसको हासिल करने का। बिजनेस वाले का काम होता है वैसा प्लान बनाने का जो कॉर्पोरेट को चाहिए है। मतलब business level manager act as a link between the corporate and the function. तो ये जो होते हैं ये ऑपरेशनल लेवल पर काम करते हैं, जो कि इंप्लीमेंटेशन वाला काम करने वाले लोग होते हैं वो होते हैं फंक्शनल लेवल। कॉर्पोरेट मतलब एकदम बड़े लोग, अंबानी जैसे बड़े लोग, वो क्या करते हैं? वो सिर्फ और सिर्फ बच्चा पार्टी यहाँ पर क्या करते हैं? प्लानिंग वगैरह करते हैं, प्लानिंग वगैरह। ठीक है, गॉट इट। आपको एग्जाम में सवाल आ सकता है कैसे डिस्टिंग्विश बिटवीन, क्या आएगा? डिस्टिंग्विश। आपको एग्जाम में सवाल आ सकता है डिस्टिंग्विश बिटवीन कॉर्पोरेट लेवल, ठीक है, क्या है? Distinguish between corporate level and functional level. या फिर आपको क्या सवाल आ सकता है? आपको सवाल आएगा कि फंक्शनल लेवल को दो मार्क्स के लिए एक्सप्लेन कीजिए, टू मार्क्स, एंड आप बिजनेस लेवल को दो मार्क्स के लिए एक्सप्लेन कीजिए, बिजनेस को दो मार्क्स के लिए एक्सप्लेन कीजिए। ऐसा भी सवाल आता है क्या सर एग्जाम में? आता है। फंक्शनल दो मार्क्स के लिए, बिजनेस दो मार्क्स के लिए एक्सप्लेन कीजिए, ऐसा सवाल आपको एग्जाम में आ सकता है जी। आई बात समझ? चलिए देखते हैं, यहां पर ध्यान देना एकदम अच्छे से। The corporate level managers consist of the CEOs, the board of directors, senior executives. ये क्या करते हैं? ये स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग करते हैं। Strategic decision making which involves mission, which involves goals, which involves what business should we be in. हम लोग कौन से बिजनेस में रहने चाहिए, हम लोग कौन से बिजनेस में रहने चाहिए, कौन सा धंधा बंद करना है, कौन सा धंधा बंद करना है, ठीक है। तो वो सारे के सारे डिसीजंस कौन लेंगे? बड़े लोग, बड़ी बड़ी बातें, बड़े लोग, बड़े बड़ी बातें, ठीक है। So corporate level managers provide a organisation level view. आपको एमसीक्यू के लिए पूछा जाएगा ऑर्गेनाइजेशन लेवल व्यू कौन से टाइप के, कौन से टाइप के मैनेजर्स ध्यान रखेंगे, कौन से टाइप के मैनेजर्स ध्यान रखेंगे।
ठीक है, what they want to achieve, but is on the business level managers to ensure that the particular business, particular business के बारे में कौन ध्यान रखेगा? Business level, business level, business level, particular business के बारे में कौन ध्यान रखेगा? Business level. मैंने क्या बोला, सिर्फ जियो हम लोगों ने संभालने के लिए दिया है एक इंसान को, और उसको बोला है देख तू, देखो जो करना है कर। क्या है वो? Business level managers, business level managers. And besides overseeing the resources, resource allocation and managing the divestment and the acquisition process, corporate level managers provide a link between the people who oversee the strategic development of the firm and those who own it. So corporate level managers and particularly the CEOs can be viewed as the guardians of the shareholders welfare. ठीक है, और यहां पर देखिए the strategic business level manager कौन है? Business level, the principal general manager of the business level or the business level manager is the head of the division, is the head of the division. ठीक है, and the strategic role of this manager is to translate the general statement of the direction and intent that come from the ऊपर से, कॉर्पोरेट से जो भी आकाशवाणी आती है ये इनको फॉलो करनी होगी। किसको? बिजनेस लेवल को, बिजनेस लेवल को। ठीक है, गॉट इट। और फिर फंक्शनल लेवल मैनेजर्स कौन होते हैं? ये होते हैं specific business functions, specific business function, specific business function जैसे कि एचआर हो गया, परचेसिंग हो गया, प्रोडक्ट डेवलपमेंट हो गया, कस्टमर सर्विस हो गया, and so on and so on. ठीक है, they are not responsible for the overall function of an organisation, but इनका काम क्या है? स्पेसिफिक उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से रिलेटेड ही उनका काम है, एक स्पेसिफिक डिपार्टमेंट से रिलेटेड ही। ठीक है, आपको एक और सवाल पूछा जाएगा, मैं आपको बता सवाल पूछता हूं कि क्या हम लोगों ने, क्या हम लोगों ने, चलिए हम यहां पर करते हैं। सो अनिरुद्धा है, अनिरुद्ध, तो अनिरुद्ध की एक कंपनी है और अनिरुद्ध की कंपनी में there is one person who is working as a functional level manager. उसको बहुत नॉलेज है, उसके साथ वो 20 साल से काम कर रहा था। कौन? अनिरुद्ध के साथ एक एक्स पर्सन है, एक्स पर्सन, वो 20 साल से काम करता है। तो अनिरुद्ध को, ये एक्स पर्सन को क्या उसके डिसीजन मेकिंग में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? क्योंकि एक्स तो फंक्शनल लेवल है, लेकिन वो फंक्शनल लेवल को बहुत सारी चीजें पता है, कस्टमर्स को क्या चाहिए, क्या नीड है, क्या बदलाव होते रहता है मार्केट में, सारी की सारी चीजें पता है। सो हाँ, अनिरुद्ध ने जो कि कॉर्पोरेट लेवल पर है, क्या उसने फंक्शनल लेवल वाले को बिजनेस डिसीजन मेकिंग में, बिजनेस डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करने की अनुमति देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? लेना चाहिए। वेरी गुड, बिल्कुल लेना चाहिए। तो यहां पर वो है, सवाल आता है, क्यों लेना चाहिए उसको? Functional level manager provide the most of the information that make the possible for the business and the corporate level general manager to formulate the realistic, uh, realistic strategy, because they are very close to the customers. They're very close to the customers than a typical general manager. And the functional level managers themselves may generate the strategies for the company. So therefore, therefore it is important from the general managers to closely, uh, क्या involve this functional level manager in the planning. ठीक है, got it, got it, got it, got it. तो बच्चा पार्टी यहाँ पर एक सवाल आ सकता है आपको, प्रैक्टिकल क्वेश्चन। यहाँ पर एक केस स्टडी क्वेश्चन पॉसिबल है, यहाँ पर एक केस स्टडी क्वेश्चन पॉसिबल है। ठीक है, आई बात समझ, आई बात समझ, एवरीवन एवरीवन एवरीवन। ठीक है, got it, very very good, very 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 good. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। ओके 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 ओके, अगला सवाल हम लोग करते हैं। तो ये भी हो गया बेटा अपना, चार सवाल हो गए अपने। ठीक है, चार सवाल अपने हो चुके हैं, बहुत अच्छे से हो चुके हैं, बहुत अच्छे से। बेनिफिट्स हो गया, लिमिटेशंस हो गया, कहाँ पे लिखा था रे अपन ने? चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। Now we are moving to the next question, that is that is that is that is बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, ध्यान देना एकदम अच्छे से। Network of relationship between the three levels, network of relationship between the three levels, ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव आज का। ठीक है, ध्यान दीजिए, जस्ट अ सेकंड गाइस।
एक किच मिनट बच्चा बाड़ी, एक किच minute. Yes, so network of relationship between the three levels बहुत ही आसान है ये, कि ये न्यू क्वेश्चन है, इसको हम लोग थोड़ा सा स्टार मार्क कर देंगे। ये न्यू क्वेश्चन है, इसको जरा आप लोग अच्छे से एकदम एकदम अच्छे से करने का है ये, ठीक है। It's a new question, it's a new question. तो जैसे कि corporate level decides what business should we achieve, while the business level draws the plan to execute the same and eventually it flows down to the functional to execute and achieve the result. But there are three, there are multiple ways in which all the three levels of management are interlinked, and interestingly it depends on the organization as a whole to decide what kind of relation should be there in the three levels. इन तीन लेवल्स में कैसे कैसे रिलेशनशिप होना चाहिए, ठीक है। अपन ने अभी तीन लेवल्स देख लिए, कॉर्पोरेट, बिजनेस एंड ऑपरेशनल, मतलब फंक्शनल। तो ऐसा तो इनका हायरार्किकल रिलेशनशिप रहता है, बट कभी-कभी आपको हायरार्किकल को छोड़कर कुछ अलग रिलेशनशिप भी होते हैं कभी-कभी। वो कब होते हैं, let us see here in this particular question. तीन टाइप के रिलेशनशिप है, functional, divisional, horizontal, matrix. Functional division, functional division, horizontal, matrix. Functional division, horizontal, matrix. Functional division, horizontal, matrix. तो फंक्शनल में क्या होता है, it is an independent relationship where each function or division is run independently, headed by the function or division head, who is the business level manager, reporting directly to the business head, who is the corporate level manager. And functions may be like finance, HR, while divisions may be like products. ठीक है, तो बेसिकली ये क्या है, ये जो फंक्शनल लेवल रहेगा या फिर डिवीजन लेवल रहेगा वो उसके ऊपर करेगा, वो उसके ऊपर करेगा। तो कहने का मतलब क्या है, ये हायरार्किकल होता है, हायरार्किकल होता है ये, ये इसको रिपोर्ट करेगा और ये इसको रिपोर्ट करेगा। तो ये क्या है, अपना नॉर्मल, अपना एकदम नॉर्मल जो हायरार्किकल होता है ना, वैसे ही वैसा ही होता है। हम लोग हमारा काम देख लेंगे, फंक्शनल वाले, डिवीजन तुम तुम्हारा देख लो, बिजनेस वाले, कॉर्पोरेट तुम तुम्हारा देख लो, और नीचे वाले ऊपर वाले को करेंगे, और ये मिडल वाले और ऊपर वाले को करेंगे, ठीक है। So it is just a normal hierarchical. So functional divisional में क्या होता है, ये बिल्कुल नॉर्मल वाला है। लेकिन हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, हॉरिजॉन्टल में it is just like a startup company. तो हम लोग एट पार हैं, हम लोग एट पार हैं। तो जब हम लोग सब एट पार हैं तो यहाँ पर क्या होता है ना जनरली कि कोई भी, कोई भी कुछ भी जो आइडिया जाती है वो बोल सकता है तुरंत कि अरे मेरे को ये आइडिया आया।
So everyone is at a same level, at a same hierarchy, and you are able to participate in any of the decisions that are being made. क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर फास्ट चेंजेस हम लोग को करने पड़ते हैं, हमको इनोवेशन चाहिए होता है, हम लोग को यहाँ पर तुरंत एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, तुरंत आइडिया लगानी है, तुरंत इंप्लीमेंट करना है, तुरंत चेंजेस करने हैं, तुरंत इंप्लीमेंट करना है, तुरंत चेंजेस, तुरंत इंप्लीमेंट। सो यहाँ पर क्या होता है, it is at the same level, same level. इसको फ्लैट स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Flat structure. Same hierarchical position, same hierarchical position. So top management to the staff level, everyone is same, everyone is same. यहां पर हम लोगों को ओपननेस है कि हम लोग कभी भी कुछ भी किसी को भी बोल सकते हैं, बात कर सकते हैं, प्लान बता सकते हैं एंड इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश भी कर सकते हैं। यहां पर कंटिन्यूअसली फोकस हमारा रहता है न्यू आइडियाज पर। सो यहां पर वर्क कल्चर काफी डिफरेंट होता है, ट्रांसपेरेंसी बहुत ज्यादा होती है और यहां पर इनोवेशन पर ज्यादा फोकस किया जाता है, इनोवेशन पर ज्यादा फोकस किया जाता है। तो आप लोगों को ये जो है आपको एमसीक्यू में भी आ सकता है, ये फ्लैट स्ट्रक्चर कौन सा टाइप के रिलेशनशिप में आएगा, या फिर आपको पूरा की पूरा क्वेश्चन भी आ सकता है। ठीक है, गॉट इट। एंड तीसरे टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है वो मैट्रिक्स होता है। मैट्रिक्स ये बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में होता है जहां पर प्रोजेक्ट वाइज वर्क होता है। तो प्रोजेक्ट वाइज जब वर्क होता है, बहुत सारी कंपनीज है, तो यहाँ पर कुछ जगह खाली है तो हमने दूसरे डिपार्टमेंट में डाल दिया, यहाँ पर डाल दिया, प्रोजेक्ट यहाँ का हो गया, फिर यहाँ पर खाली हो गया, फिर दूसरी जगह पर डाल दिया। तो ये क्या होता है, it is a grid like structure. क्या है? Grid like structure. और ये कैसे होता है, जहां पर टेम्पररीली टास्क बेस्ड प्रोजेक्ट्स होते हैं, टेम्पररीली टास्क बेस्ड प्रोसेस, प्रोजेक्ट्स होते हैं। So the relationship helps the manage huge conglomerate with ease, and whereas it is nearly possible to track and manage every single team independently. And in the matrix structure, in the matrix relationship, there are more than one business level manager for each functional team, for each functional level teams. And it is complex for small organization, but extremely useful for large organization. तो ये यूजफुल किसके लिए है? लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है। तो आपको सवाल पूछा जाएगा कि ग्रिड लाइक स्ट्रक्चर कहां पर होता है? मैट्रिक्स में होता है। टेम्परेरी टास्क बेस्ड प्रोजेक्ट कहां पर होते हैं? मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में। ये बिग ऑर्गेनाइजेशन में यूजफुल होता है? हाँ जी, बिग ऑर्गेनाइजेशन में यूजफुल होता है। आपको पूछा जाएगा सेम हायरार्की कहां पर होती है? हॉरिजॉन्टल में। आपको पूछा जाएगा फ्लैट स्ट्रक्चर कहां पर होता है? हॉरिजॉन्टल में। आपको पूछा जाएगा ज्यादा फोकस ऑन इनोवेशन कहां पर होता है?
हॉरिजॉन्टल। आपको पूछा जाएगा transparency in the work culture कहां पर होता है? हॉरिजॉन्टल। आपको पूछा जाएगा कि अगर वो डिविजनल वाला ऊपर वाले को करता है, अगर फंक्शनल वाला बिजनेस वाले को रिपोर्ट करता है, तो ये कौन से टाइप का स्ट्रक्चर है? ये जनरली हायरार्किकल होता है, मतलब ये फंक्शनल डिविजनल स्ट्रक्चर में होता है। Functional division relationship, functional divisional relationship, functional divisional relationship. तो भाइयों और बहनों, ये एक नया क्वेश्चन आया है तुम्हारे सिलेबस में, पहले ये नहीं था, पहले ये नहीं था। बाकी जो सारे क्वेश्चंस थे इसके पहले के, ये तो पुराने सिलेबस में भी थे, ये नया सिलेबस में आया है। चैप्टर नंबर वन का ये वाले क्वेश्चन को मार्क कर दीजिए एज अ न्यू क्वेश्चन। बाकी क्वेश्चन तो सेम है जो पुराने सिलेबस में भी थे, तो पुराने सिलेबस में जो भी थे they are just same to same like that only. Got it, got it, got it, got it everyone. तो भाइयों और बहनों, यहां पर देखिए हम लोगों ने कितने क्वेश्चंस किए हैं अभी तक, पांच कॉन्सेप्ट्स किए हैं। इसके इर्द गिर्द बहुत सारे सवाल पूछे जा सकते हैं, इसके इर्द गिर्द बहुत सारे एमसीक्यू पूछे जा सकते हैं, जो कि हम लोगों ने जगह जगह पर मार्क भी किए हैं और मैंने डिस्कस भी किए हैं लिटरली कि भैया कैसे आपको केस स्टडी इस पर पूछा जा सकता है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर यहाँ पर मार्क करवा कर दिखाया कि इस पर केस स्टडी कैसे बन सकती है, कि फंक्शनल लेवल वाले को हम लोगों ने क्या प्लानिंग में इन्वॉल्व करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मस्त पूरी की पूरी हम लोग कहानी रच सकते हैं। क्या कहानी रच सकते हैं कि एक, एक था कोई तो पर्टिकुलर पर्सन, उसकी ऑर्गेनाइजेशन थी, फिर वहां पर जो छोटा बच्चा फंक्शनल में जो काम करता था उसको बहुत सारी चीजें पता थी, लेकिन उनको उन्होंने डिसीजन मेकिंग में लिया नहीं, तो इन्होंने सही किया गलत किया, या उसको डिसीजन मेकिंग में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। ऐसा मस्त पूरा कहानी बनाएंगे और आपको पूछ सकते हैं। ठीक है, गॉट इट एवरीवन। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, सो चलिए एक और अभी ये जो थोड़ा थियोरेटिकल पार्ट है, थोड़ा सा बोरिंग वाला पार्ट है, वो भी कर लेते हैं फटाफट से। What is mission, what is vision, है ना, फटाफट से कर लेते हैं। अब देखो यार, इस पर ज्यादा समय मत बिताना कि विजन क्या है, मिशन क्या है, लेकिन इसमें से थोड़ा पता होना चाहिए, थोड़ा पता होना चाहिए। ठीक है, सो फटाफट से विजन का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। विजन मतलब क्या होता है? कंपनी के future, that where we want to go. ठीक है, फ्यूचर का ब्लूप्रिंट होता है, उसको हम लोग विजन कहते हैं। क्या कहते हैं? Vision. So it gives us a panoramic view, panoramic view. तो विजन अपने को पैनोरामिक व्यू देता है that where we want to go, that where we want to go, where we want to go. तो ये फ्यूचर की हम लोग को ब्लूप्रिंट देता है, हमको ये फ्यूचर का ब्लूप्रिंट देता है कि हमको फ्यूचर में कहां पर जाने का है, हमको फ्यूचर में कहां पर जाने का है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? विजन कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? विजन।
देखो, entrepreneurial challenge is developing a strategic vision is to think creatively about how to prepare a company for the future. Forming a strategic vision is an exercise of an intelligent entrepreneurship. Forming a strategic vision is exercise of intelligent entrepreneurship. A well-articulated strategic vision क्यों जरूरी होता है? Because it creates the enthusiasm among the member. It creates enthusiasm among the members. And the best worded vision statement clearly illuminates the direction in which the company is headed. In which the company is headed. ठीक है, मिशन मतलब क्या? मिशन मतलब हमारी present capabilities, that what business are we in actually and what we are willing to do and what we are doing, मतलब ठीक है। सो यहाँ पर देखिए, what business are we in and what we do, what we do, ये जो होता है ये हमारी प्रेजेंट कैपेबिलिटीज बताता है कि हम लोग जो कर रहे हैं वो सही है या नहीं, कि हम लोग क्या कर रहे हैं। Who we are and what we do, who we are and what we do. So it broadly describes the present capabilities, the present capabilities, the customer focus and the activities and business makeup. That's it. इतना ही आपको याद रखना है, ये इतना भी आपको एमसीक्यू के लिए आ सकता है, ठीक है, इतना भी आपको एमसीक्यू के लिए आ सकता है जी। Got it everyone? आई बात समझ? आई बात समझ? और फिर अपने को देखना है यहाँ पर goals and objectives. Goals and objective में अपने को क्या देखना है? The vision and the mission are converted into goals and objective further, and as the term objective is synonymous to the goals, but क्या है? Goals are open ended attributes while the objectives are close ended attributes. Goals are open ended attributes, objectives are close ended attributes. Objectives are more specific and translate the goals to both the long term and short term. However, this distinction is not made by several theorists and accordingly we can use them interchangeably. We can use them interchangeably, मतलब वन एंड द सेम ही है, लेकिन इन्होंने कुछ कुछ ये जो थे बनाने वाले डेफिनेशन इन्होंने अलग अलग बना दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक स्पेसिफिकली इन्होंने ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बोला है जो कि आप लोगों को याद भी रखना है और आपको ये एमसीक्यू के लिए भी आ सकता है और नॉर्मली भी आप याद रख सकते हो, ठीक है, कि ऑब्जेक्टिव जो रहते हैं ना वो मोर स्पेसिफिक होते हैं, शॉर्ट रन में होते हैं, वो एक मेजरिंग रॉड बन जाता है हमारा गोल हमने अचीव किया है कि नहीं किया है वो देखने के लिए। सो ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ये परफॉर्मेंस टारगेट होते हैं।
And they are the results and the outcomes in wants to achieve. So they function as a yardstick. They function as a yardstick for tracking an organization's performance, for tracking an organization performance and organization progress. Organization performance and organization progress. ठीक है, तो they are the yardstick to achieve the organization performance and organization progress. ठीक है, got it everyone? Are you getting this? Are you getting this? Okay. और फिर आता है वैल्यूज। क्या आता है? वैल्यूज। तो वैल्यूज तो डेफिनेटली ये तो एक बहुत ही ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है जो कि हर ऑर्गेनाइजेशन ने ध्यान देना चाहिए। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल सबसे बेस्ट इसका दिया है कंपनी का, Tata. So Tata is known for the values. So a company's values set the tone. क्या है? Set the tone of how the people, how the people of the think and behave, specially in the situations of dilemma. ठीक है, और जो भी हमारी वैल्यूज होती है वो हमारे लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है भी किसी भी कंपनी के लिए। किसके लिए? लॉन्ग टर्म के लिए। Got it? सो वैल्यूज क्या हो सकती है? It can be internal as well as it can have an external implication as well. So basically guys यहाँ पर हम लोगों ने जो किया है, basically whatever we have done over here is almost done, but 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 मुझे कुछ आपको बताना है। एक स्ट्रेटजी का डेफिनेशन आपको याद रहना चाहिए, एक डेफिनेशन स्ट्रेटजी का और एक डेफिनेशन मैनेजमेंट का आप लोग को याद रहना चाहिए। सो, यहाँ पर आप लोग ये याद रख सकते हो, a unified comprehensive and integrated plan design to assure the basic objective of the enterprise to achieve. या फिर आप लोग ये वाला याद रख सकते हो, The term strategy is associated with the unified design and the action for achieving the major goals, gaining the command over the situation and the long range perspective. कोई भी एक डेफिनेशन आपको स्ट्रेटजी का याद रहना चाहिए, या फिर ये वाला, एनी वन डेफिनेशन। मैं ये नहीं बता रहा हूं कौन सा, आप लोग कोई भी एक डेफिनेशन स्ट्रेटजी का याद रख सकते हो। क्या है? Strategy is a long range blueprint of an organization's desired image, the direction and the destination, what it wants to be and what it wants to do and how the things are going to be done. ठीक है, तो any one definition of the strategy you should know, and, uh, any one definition of any one definition of management you should know. तो यहाँ पर ये मैनेजमेंट, ये देखो, तो one definition of management and one definition of strategy, ये इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैनेजमेंट मतलब क्या? It is a set of inter related functions and process the carried processes carried out by the management of an organization to attain the objectives, to attain the objectives. So हम लोगों ने यहां पर तो चैप्टर नंबर 1 को मोटा-मोटी खत्म कर ही दिया है। देखते हैं इसके हम लोग यहाँ पर कुछ एमसीक्यूज, ठीक है। आप लोग एमसीक्यूज में पार्टिसिपेट करोगे, अभी आप लोग यहाँ पर एमसीक्यूज में पार्टिसिपेट करोगे। बताइए, strategy is a game plan used for which of the following? To make, to take up market position, to attract and satisfy the customer, to respond to dynamic and hostile environment and all of the above. बताइए जी क्या होगा इसका सही जवाब, बताइए। Strategy is the game plan which is used for the following. Yes, बताइए एवरीवन क्या होगा यहां पर सही जवाब। I want to know. D all of the above, बराबर। Game plan to take the market position, to attract and satisfy the customers and to respond to the dynamic and hostile environment. बिल्कुल सही जवाब। Which of the following is correct? Strategy is always pragmatic and not flexible. Strategy is not always perfect, flawless and optimal. Strategy is always perfect, flawless and optimal, and strategy is always flexible but not pragmatic. बताइए, इजी है ये, बहुत आसान है। क्या स्ट्रेटजी हमेशा प्रैग्मेटिक और नॉट फ्लेक्सिबल रह सकती है? परफेक्ट रह सकती है? नहीं। नॉट प्रैग्मेटिक रह सकती है? नहीं। तो यहां पर आंसर क्या आना चाहिए? बी आंसर आना चाहिए कि स्ट्रैटेजी हमेशा परफेक्ट नहीं रह सकती है, फ्लॉलेस नहीं रह सकती है, ऑप्टिमल नहीं रह सकती है। There can be changes, there can be wrong strategy as well, हमको उसको चेंज भी करना पड़ेगा, फ्लेक्सिबल भी रखना पड़ेगा। Strategy is proactive in action, reactive in action, blend of proactive and reactive in action and none of the above. क्या लगता है यहां पर? Strategy is proactive in action, strategy is reactive in action, strategy is a blend of proactive and reactive in action and none of the above. क्या है जी, बताइए इसका आंसर।
Blend of proactive and reactive. Awesome, awesome, awesome. ठीक है, बहुत सही। Reactive strategy can also be termed as dash. Reactive strategy can also be termed as planned strategy, adaptive strategy, sound strategy, dynamic strategy. So reactive मैंने ऊपर ही मार्क किया था। देखो प्लान्ड स्ट्रेटजी को इंटेंडेड स्ट्रेटजी भी कहते हैं, प्लान्ड को इंटेंडेड स्ट्रेटजी भी कहते हैं, तो यहाँ पर इसको एडप्टिव कहते हैं। Very good, very very good guys, very very good. Next देखते हैं, formulation of strategies and their implementation in strategic management process is taken by top, middle, lower, none, a all. Formulation of strategies and their implementation in strategic management process is undertaken by dash. यहां पर एक्सीडेंट हो जाता है बच्चों का जनरली, लेकिन हमारा एक्सीडेंट नहीं होगा क्योंकि यहां पर बच्चा क्या करता है, बच्चा एकदम फॉर्म फॉर्म में लिख देता है क्या, formulation of strategy, top level management, the answer is wrong. आगे इंप्लीमेंटेशन भी तो दिया है, तो यहां पर आएगा ऑल, तो यहां पर आएगा ऑल। बच्चा यहां पर इमोशनल होकर सिर्फ क्या देखता है, formulation of strategy, top level executive, formulation top level, no, आगे इंप्लीमेंटेशन भी तो दिया है। ठीक है। Which of the following are responsible for formulating and developing the realistic and attainable strategy? Corporate and business level, corporate and functional level, uh, functional and business level, corporate business and functional level. तो बताइए बच्चा पार्टी यहाँ पर who is responsible for formulating and developing a realistic and attainable strategy? Realistic, developing a realistic and attainable strategy. बताइए, बोलो जी, क्या है सही जवाब? क्या है सही जवाब? बिल्कुल सही, the answer over here is D, corporate business and functional, corporate business and function. Okay, which of the following managers role is to translate the general strategies into concrete strategies for the individual business? बताइए, supervisor, functional manager, CEO of the company and all of the above. Which of the following managers role is to translate the general statements into the concrete strategies of the individual business?
एक्चुअल में तो यहाँ पर अभी क्वेश्चन के हिसाब से तो बिजनेस लेवल आना चाहिए, बट अपने को बिजनेस लेवल दिया ही नहीं है, तो अपन यहाँ पर सुपरवाइजर तो कुछ है नहीं, सीईओ ऑफ द कंपनी कुछ है नहीं, अपने को यहाँ पर यही करना पड़ेगा, ठीक है। इंडिविजुअल, ठीक है, बिजनेसेस, तो अपन इंडिविजुअल अभी फंक्शंस पकड़ लेंगे, लेकिन एक्चुअल में आना चाहिए बिजनेस लेवल। अपन ने ऊपर देखा था ना पर्टिकुलर बिजनेस के बारे में, ठीक है, बट ठीक है, we will go with the more logical. हम लोग यहाँ पर बहस नहीं कर सकते हैं, and which is the most logical as per the question and the options given. Functional है तो हम लोग फंक्शनल को करेंगे। एंड जैसे कि मैंने कहा always salute the boss. icai ने अभी लिख ही दिया है क्या, किसके बारे में, फंक्शनल के बारे में ही लिखा है, तो हम लोग भी फंक्शनल कर देंगे उस केस में, ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, ठीक है। Got it. Which of the statement should be created first and foremost? हाँ, कितना इजी है ये। सबसे पहले क्या बनता है? स्ट्रेटजी बनती है, विजन बनता है, ऑब्जेक्टिव बनता है, मिशन बनता है। क्या बनता है सबसे पहले? सबसे पहले क्या बनेगा? सबसे पहले क्या बनेगा बताइए जी। एवरीवन ओवर देयर, सबसे पहले क्या बनेगा? First and foremost, first and foremost क्या बनेगा? विजन बनेगा। अरे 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 विजन बनेगा, विजन, बराबर। Yes. Strategic management enables an organization to dash instead of companies just responding to the threats in their business environment. Strategic management enables business to be dash, to be proactive, determine whether the threat will be subside, avoid the threats and defeat their competitors. बहुत easy है। Instead of just responding, responding मतलब instead of just reacting, हम लोग क्या करेंगे? Proactive रहेंगे, proactive. सो हम लोग प्रोएक्टिव रहेंगे instead of just being reactive. दोनों भी करेंगे। सो प्रोएक्टिव भी रहना है, रिएक्टिव भी रहना है, प्रोएक्टिव भी रहना है, रिएक्टिव भी रहना है। State the following three statement. Strategies have short range implication. Strategies are action oriented. Strategies are rigidly defined. From the combination given below, select an alternative that represent that the statement are true. True, true, true. Have short range implications, action oriented, rigidly defined. So A and B, uh, मतलब ये क्या है? 1 and 2 is correct, 1 and 3 is correct, 2 and 3 is correct, and 1, 2 and 3 are correct. क्या लगता है आपको इसमें से कौन सा सही है? पहला सही लग रहा है, दूसरा सही लग रहा है, तीसरा सही लग रहा है, क्या लग रहा है?
देखो यार रिजिड तो नहीं होना चाहिए क्योंकि हमको रिस्पॉन्ड तो करना पड़ेगा, तो ये तो नहीं है। एक्शन ओरिएंटेड रहना चाहिए। शॉर्ट रेंज इंप्लीकेशन भी हो गया, लॉन्ग रेंज भी हो गया, तो यहाँ पर ए आना चाहिए, बराबर। गॉट इट एवरीवन? आई बात समझ, आई बात समझ। What involves formulating, implementing and evaluating the cross-functional decision that enables an organization to achieve its objective? What involves formulating, implementing, evaluating cross-functional that enables the strategy to achieve its objective? Formulation, evaluation, implementation, management. बहुत इजी है, बहुत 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 इजी है। देखो यार तीनों आ गए यहाँ पर, formulation, implementation, evaluation. So definitely what it would be, sorry ये नहीं, ये होगा strategic management होगा ने, ऑफ कोर्स strategic management होगा, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, ठीक है। Strategic management allow an organization to be more authoritative, to be more participative, to be more commanding and to be more proactive. क्या होगा यार, बहुत ही आसान है ये, हाँ, बहुत ही आसान है ये। Come on everyone, tell me the right answer for this question. Tell me the right answer for this question, and it is again D, proactive. Proactive, right? Got it, everyone? Awesome, awesome, awesome. फटाफट से क्वेश्चंस भी देख लेते हैं, फटाफट से क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। Mr. Raj has been hired as a CEO by XYZ Limited, a FMCG company that has diversified into affordable cosmetics. The company instead to launch the feel-good brand of the cosmetics XYZ to enrich the lives of the people with its products and able to, uh, are, are good for the skin and are produced ecologically in the beneficial manner using the herbal ingredients. Draft a vision and draft a mission statement. ये देखो बच्चा पार्टी, मिशन एंड विजन अपने को ड्राफ्ट करना है। ये एक कॉस्मेटिक कंपनी है तो आपको यहाँ पर ड्राफ्ट करना होगा। प्रैक्टिकल सवाल आ गया है। अब देखते हैं इसका आंसर किस तरीके से इन्होंने इसको ड्राफ्ट किया है। सो देखो फील गुड गुड जो है ये कंपनी कॉस्मेटिक की, उनका विजन कैसे इन्होंने ड्राफ्ट किया है और इनका विजन भी कैसे किया है, ठीक है। चलिए सो यहाँ पर बढ़ते हैं जी आगे। Vision implies the blueprint of the company's future position. देखो जी, blueprint of the company's future position अपन ने जो देखा था वही डेफिनेशन पहले की पहले फुल टू छाप दो। So it describes where the organization wants to land in future. So Mister Raj should aim the position Feel Good Cosmetic as the India's beauty care company. It is the vision to of the India's beauty care company that improves the looks and give the extraordinary feeling and bring happiness, extraordinary feeling and bring the happiness to people. ये अपना मिशन है। अपना मिशन क्या है? ये इंडिया की बेस्ट ब्यूटी केयर कंपनी रहेगी और यहाँ पर ये आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीलिंग देगी और आपको हैप्पीनेस देगी। मिशन क्या है इसका? Mission delineates the firm's business, it goals and the ways to achieve it goals. It explain the reason. क्या है? हमारा एग्जिस्टेंस होने का रीजन बताती है and it is designed to help the potential shareholders and the investor to understand the purpose of the company. So यहाँ पर purpose of the company. So इनका मिशन क्या रहेगा? To be in the business of cosmetic, to enhance the lives of people, to protect the skin from harmful elements and to produce the herbal cosmetics. ये इनका मिशन है, ठीक है। यस, अब देखो बच्चा पार्टी, यहाँ पर तो अच्छे से ऐसे सवाल पर जनरली बच्चे का एक्सीडेंट हो जाता है, वो कुछ भी फेंकते हैं, मिशन एंड विजन में कुछ भी फेंकते हैं, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन एक बार आंसर इसका पढ़कर जाने का है, क्योंकि ऐसे टाइप के क्वेश्चन में एक्सीडेंट होने के चांसेस थोड़े से ज्यादा होते हैं, थोड़े से ज्यादा होते हैं, ठीक है। Yummy Foods and Tasty Foods are successfully competing in the business और to ready to eat snacks in Patna. ये बहुत ही इजी है, आपको बताना है प्रोएक्टिव क्या है, रिएक्टिव क्या है। यम्मी जो है ये पायोनीर है in introducing the innovative products, ठीक है। Whereas however Tasty Foods will introduce similar products in reaction to the products introduced by this. So taking food taking away the advantage gained by the former, discuss the strategic approach. Discuss the strategic approach of the two companies. What is superior? तो यहाँ पर आपको बताना है यम्मी जो है ये पायोनीर है, तो यम्मी क्या करता है, प्रोएक्टिव स्ट्रेटजी को फॉलो करता है, और टेस्टी जो है ये कॉपी करता है, ये फॉलो करता है, तो ये क्या करता है, रिएक्टिव स्ट्रेटजी फॉलो करता है। सो किसका अप्रोच बेटर है? अब बेटर अप्रोच यम्मी का है क्योंकि ये पहले से ही एंटिसिपेट कर रहा है, ठीक है। लेकिन आपको तो दोनों भी रहना पड़ेगा, लेकिन बेटर पूछा है तो बेटर आपको बताना होगा कि यम्मी बेटर है ज्यादा। तो आपको यहाँ पर केस स्टडी पता चल गया प्रोएक्टिव रिएक्टिव का, ये होता है ऐसे केस स्टडी क्वेश्चंस जो कि आपको एग्जाम में आ सकते हैं। बहुत ज्यादा चांसेस है ऐसे टाइप के क्वेश्चंस के एग्जाम में आने के, ठीक है। तो देखना यहाँ पर किस तरीके से लिखा है आंसर। देखो Yummy is proactive in approach, ठीक है, and Tasty is reactive in approach. Proactive को हम लोग प्लान स्ट्रेटजी कहते हैं, रिएक्टिव को हमको हम लोग एडेप्टिव स्ट्रेटजी कहते हैं। तो company strategy is typically the blend of, दोनों भी ब्लेंड होना चाहिए, blend of proactive and blend of reactive strategies, ठीक है। बट यहाँ पर बेटर कौन सा है? बेटर जो है वो है हमारा प्रोएक्टिव, लेकिन रिएक्टिव भी होना चाहिए क्योंकि वो हमें अनएंटिसिपेटेड डेवलपमेंट से क्या करता है, बचाता है। हम लोगों को उस हिसाब से चेंजेस करने पड़ते हैं, लेकिन आपको बताना होगा कि stitching together proactive intended strategy and adapting the in the first phase, है ना, and accordingly the company situation के हिसाब से हमें चेंज करना होगा, तो हमें रिएक्टिव भी रहना पड़ेगा।
तो बेटर टू बी प्रोएक्टिव, लेकिन दोनों भी जरूरी है। बेटर है ये प्रोएक्टिव, लेकिन दोनों भी जरूरी है। Stitching together, crafting a strategy that involves stitching together, मतलब blend of proactive and blend of reactive भी है, ठीक है। राजा कह रहा है कि प्लस वाले भी देखे क्या? I am मतलब you are inter student and you are going to give the exam now, इसमें प्लस का और नॉन प्लस का क्या संबंध आता है? सीरियसली मैन, इसका मैं क्या जवाब दूं? नहीं बेटा, तुमने प्लस ले लिया है ना, इंस्टीट्यूट तुम्हें पास कर देगी डायरेक्टली, ठीक है। तुम कुछ मत करो बेटा, सो जाओ, ठीक है, सो जाओ बेटा, सो जाओ। क्यों प्लस लिया है ना भाई तूने, तो पढ़ाई थोड़ी ना करने की जरूरत होती है, प्लस लिया तो पागल हो क्या, कुछ भी बोलते हो यार। हाँ सो जाओ भाई, प्लस लिया है ना तुम लोगों ने, अजीब है यार। एक, एक महीने पे एग्जाम है, क्या सवाल पूछ रहे हो यार, कैसे यार, मतलब क्यों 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 बोलने लगाते हो मुझे? देखो यार, मुझे छोड़ो यार, मैं कुछ नहीं बोलता हूँ, आगे बढ़ते हैं। Ramesh Sharma has 15 stores selling consumer durables in Delhi region. तू तो राजा बेटा है, है ना, राजा बेटा थोड़ी ना पढ़ाई करते हैं। Ramesh Sharma has 15 stores selling the consumer durables in the Delhi region. 4 of these stores were opened in last 3 years. He believes in managing strategically and enjoy enjoyed, uh, significant sales of refrigerator, television, washing machine, air conditioner, and, uh, like till 4 years back. With the shift to the purchase to online stores, the sales of his stores came down to about 70% in last 4 years. Analyze the position of Ramesh Sharma in the light of limitations. आपको बताना है limitations of strategic management. कुछ नहीं यार, ये कहानी रच दी है तुम्हारे सामने, आपको बस लिमिटेशंस बताना है। देखो एनवायरनमेंट जो है ये हाईली कॉम्प्लेक्स और टर्बुलेंट है। यहाँ पर क्या है, it is difficult to predict how things will shape in future, ठीक है। Then it is a time consuming process, then strategic management is a costly process as well. तो अब क्या हुआ, इसका ऑफलाइन का बिजनेस था, अचानक से ऑनलाइन आ गया, वो थोड़ा बता दो। So stores owned by Ramesh Sharma were smaller than the online stores. It was difficult for him to visualize. उसको उसने एनालाइज ही नहीं किया था कि ऑनलाइन स्टोर्स क्या मतलब जबरदस्त इतना अच्छे से काम कर सकते हैं, ठीक है। कुछ नहीं यार, टाइम पास था, ठीक है, एकदम टाइम पास सवाल, लेकिन केस स्टडी बेस्ड में लिमिटेशंस को केस स्टडी के हिसाब से पूछा था, ठीक है। So highly complex, then, uh, difficult to estimate, time consuming and costly, चार चीजें यहाँ पर पूछ ली है।
ये क्या है यहाँ पर? Management levels and decision making, ध्यान देना। Dharam Singh, the procurement department head of the Cyclics, a mountain biking equipment company, was recently promoted to look after the sales department along with the procurement department. His senior at the corporate level have always liked his way of leadership. देखो जी, तो ये वो वाला सवाल है, ये फंक्शनल वाले लोग है, सेल्स डिपार्टमेंट, ठीक है। अब ये कॉर्पोरेट वालों को हमेशा उसका जो भी बोलना था उसको पसंद आया था, ठीक है। So way of leadership and are assured that he would ensure the implementation of the policy and the strategies to the best of his capacity, but have never involved him in decision making of the company. Do you think that is a right approach? No, it is not a right approach. भले ही वो फंक्शनल लेवल मैनेजर है, वो कंपनी से वो कस्टमर से ज्यादा क्लोजली एसोसिएटेड है, उसको ज्यादा मार्केट के बारे में पता है, और वो अगर इतने अच्छे से काम करता है तो डेफिनेटली उसको बहुत सारी चीजें इनसाइट्स पता होगी, तो उसको यहाँ पर कॉर्पोरेट लेवल मैनेजर्स ने भी डिसीजन मेकिंग के लिए उसको बुलाना चाहिए। सो कंपनी का जो अप्रोच था वो गलत था, आपको बताना है, दैट्स इट। कंपनी का जो अप्रोच था वो गलत है। मैंने डायरेक्टली वहां पर भी ऊपर पढ़ाते समय पे भी आपको बताया था, इस टाइप के आपको केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। अगला देखते हैं, ABC Limited is in a wide range of business which includes apparel, lifestyle products, uh, then furniture, real estate, electrical products, and the company is looking to hire suitable chief executive officer. Consider yourself as an HR consultant of ABC Limited and you have been assigned to uh, assi-, assigned that the task to enlist the activities involved in the role of CEO. Name the strategic levels that the this role belongs and enlist the activities associated with it. ये कौन से लेवल पर आएगा? ऑफ कोर्स यार सीईओ मतलब कॉर्पोरेट लेवल पर आएगा, और उसके काम क्या है बताओ जी, कितना सिंपल सवाल है। उसके काम क्या है? स्ट्रेटेजिक डिसीजन में लेकिन करना, देन, uh, क्या है, विजन, मिशन, ठीक है, मर्जर्स, एक्विजिशन। देखो, so role of the CEO मतलब क्या है, ये pertains to the corporate level, और कॉर्पोरेट लेवल के काम क्या होते हैं, उसका रोल क्या है, to oversee the development of the whole organization, mission and goal, determining which business should we be in. यहां पर क्या है, allocating the resources among different businesses, then providing the leadership to the other organization, formulating, implementing strategies. Got it? Easy? ऐसे टाइप के सवाल में जनरली बच्चे गलत कर देते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं। क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं? यहां पर हम लोग को याद रहना चाहिए कि कॉर्पोरेट लेवल के अंदर क्या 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 चीजें होती है, मतलब उनका रोल क्या होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
देखो डाइवेस्टमेंट करना, एक्विजिशन करना, है ना, ये सारे काम, तो ये भी हो गया हमारा। What is strategic management, अभी डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है। बेनिफिट्स, देखो यार बेनिफिट्स अपन ने बहुत अच्छे से करी। ये देखो दूसरा क्या है, लिमिटेशंस, अभी ऊपर किया था केस स्टडी में। ये क्या है, difference between the three levels of strategy formulation, तीन लेवल्स के बारे में, corporate, business, function. And strategy is partly proactive and partly reactive. Easy, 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 easy. समझ आई बात everyone? Are you getting this? Easy है, बहुत ही आसान है बेटा। तो चैप्टर नंबर 1 आज हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है। आज, आज, आज के दिन खाली मैं आपको जल्दी छोड़ूँगा, लेकिन कल से जल्दी नहीं होगा, कल से पूरा की पूरा। अभी देखो जाने तो वैसे भी हम लोगों ने क्या किया है, वहां पे टॉपिक लिख दिया है ना 6 से 8। अभी इसके ऊपर चैप्टर नंबर 1 लिखा ही है हम लोगों ने, तो चैप्टर नंबर 1 ही इसमें रहने देते हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर 2 कल पूरा करना है, फिर चैप्टर नंबर 3, फिर चैप्टर नंबर 4, फिर चैप्टर नंबर 5। ऐसे 5 दिनों में 5 चैप्टर अपने को करने हैं, ठीक है। स्पीड बढ़ते जाएगी क्योंकि क्या होगा ना, आपके जो भी आगे के चैप्टर्स होंगे वो थोड़े कुछ बड़े होंगे, कुछ छोटे होंगे, तो स्पीड थोड़ी सी फास्ट होगी। एंड, uh, आपने को बहुत ही स्मार्ट वहां पर रहना है। बाजू में ही जो क्वेश्चंस मैं बताऊंगा इस टाइप पे आ सकते हैं, इस टाइप पे आ सकते हैं, इस टाइप के आ सकते हैं, वो तुरंत वहीं पर खत्म कर देंगे, ठीक है। सो आज हम लोग यहाँ पर रुकते हैं जी, क्योंकि आज तो मतलब हमारा चैप्टर ही खत्म हो गया, इसको क्या ही करें और, है ना, इसको क्या ही करें। आपके जो भी मित्र रह गए, किसी को भी यहाँ पर प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना है, आप जरूर उन्हें बता सकते हो। SANKALP बैच ज्वाइन करने के लिए ग्रुप 1 ग्रुप 2 दोनों भी यहाँ पर अवेलेबल है। वेबसाइट पे आप लोग जा सकते हो, डागा टेनिस कोड का इस्तेमाल कर सकते हो और आपको मिलेगा यहाँ पर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट। अभी जो भी रहेगा वहां पर वो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। So you can use my code DAGA10 and you can just get started with the plus classes as well. तो आपके दोस्त दोस्ती को बता सकते हो आप लोग, रिलेटिव्स को बता सकते हो and they can get started with their classes, ठीक है। सो धन्यवाद बच्चा पार्टी, आई होप दैट आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा, मजा भी आ-, बहुत आया होगा। And if yes, do share it with your friends and hit the like button. Tata, bye bye and take care guys. अच्छे से पढ़िए, लास्ट के कुछ दिन बचे हैं, लास्ट के 30 दिन बचे हैं, अपनी पूरी मेहनत लगाइए, जी जान लगाकर पढ़ाई कीजिए, ठीक है।